सर्दियों में जहाँ हम गोभी लेकर आते हैं तो गोभी के साथ हम गोभी के पराठे बनाते हैं, गोभी की सब्ज़ी बनाते हैं, गोभी कीमा मटर बनाते हैं, ये बहुत सारी रेसिपीज़ बनाते हैं। लेकिन इन डंठल का हम कुछ नहीं बनाते क्योंकि डंठल हम यूज़ में ही नहीं लाते। तो अक्सर क्या होता है, जब हम गोभी के पराठे बनाते हैं तो इस तरह के डंठल बच जाते हैं और हम उनको फेंक देते हैं। तो मुझे लगा कि आज इन डंठल के साथ ही कुछ ऐसी रेसिपी बनाई जाए जो झटपट बने, टेस्टी बने और हमारे डंठल पूरी तरह से काम में आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना, जो कि हम बनाएँगे डंठल के साथ।
मैं हूँ रजनी और welcome back to my channel Rajni Chopra recipes.
इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किए हैं सात से आठ डंठल। एक्चुअली क्या था कि गोभी की सब्ज़ी भी बन गई थी और गोभी के पराठे भी बना लिए थे। अब ये डंठल बच गए थे, कुछ डंठल कच्चे थे, कुछ थोड़े से टाइट होते हैं ना, वही थे। तो मुझे लगा इसी के साथ इस रेसिपी को तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हमने इन डंठल के जो साइड के जो हिस्सा होता है, हम उसको निकाल लेंगे। हमने इसका सिर्फ़ बीच वाला पार्ट हमने यूज़ करना है, जो कि हम हमेशा सब्ज़ी के लिए यूज़ करते हैं। अब इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं कि आपको बिल्कुल सॉफ्ट वाला डंठल चाहिए, अगर थोड़ा सा टाइट होगा तो उसकी सब्ज़ी और भी अच्छी बनेगी, उसकी रेसिपी और भी मज़ेदार बनेगी। तो इस तरह से हमें इसको छीलने की ज़रूरत भी नहीं है, बस साइड से जितना भी हमने, जितना उसके लीफ वाला पार्ट होता है, हम उसको निकाल लेंगे। और जो ये डंठल है, इनको दो या चार पार्ट में, जैसे आप चाहे साइज़ में छोटा या बड़ा, इस इस तरह से दो साइज़ में हम इसको कट कर लेंगे। जो बाहर की इसकी हार्ड वाली लेयर है ना, इसको साथ ही लगा रहने देंगे, इसको छीलने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि जितनी ये लेयर टाइट होगी, इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। इसके बाद इन डंठल को पानी में डिप कर देंगे और करेंगे आगे मसाले की तैयारी। मसाले के लिए हमें यहाँ पर चाहिए दो मीडियम साइज़ के प्याज, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और दो टमाटर मैंने यहाँ पर लिए हैं। प्याज, टमाटर और जो प्याज और टमाटर था उसको ऐसे रफली ही चॉप किया हुआ है और अब चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पर रखेंगे एक कुकर और उसमें हम इस डंठल को बनाएँगे कुकर में। अब कुकर में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल के। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल यूज़ किया, तेल पहले से पका हुआ था। जैसे ही हल्का सा तेल गर्म होता है, हम इसमें डाल देंगे जीरा। जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। मतलब रफली चॉप किए हुए प्याज थे, वैसे थोड़ा सा पतला पतला काटा था, बट रफली ही चॉप किए हुए थे। इसको बिल्कुल भूनना नहीं है, कोई कलर चेंज नहीं करना। बस इसके बाद साथ ही इसमें इसके साथ ही प्याज के साथ ही हम लहसुन को भी डाल देंगे। एक से दो मिनट तक चलाएँगे ताकि थोड़ा सा प्याज जो है ना सॉफ्ट हो जाए। अब इसके साथ ही इन जैसे प्याज हल्का सा सॉफ्ट होगा, हम इसमें डालेंगे वन फोर टी स्पून ही जाएगा इसमें हल्दी पाउडर। बिल्कुल थोड़ा सा सामान है, थोड़े से डंठल है तो मसाले भी बहुत कम जाएँगे। वन फोर टी स्पून इसमें जाएगा लाल मिर्च पाउडर। वन फोर टी स्पून से भी कम, बिल्कुल थोड़ा सा, यानी कि वन एट टी स्पून आप समझिए, उसमें हम जो डालेंगे गरम मसाला। यहाँ पर हम गरम मसाला पहले से ही डाल देंगे, सब्जी की जैसे बाद में डालते हैं उसमें नहीं डालेंगे। और आधा चम्मच इसमें जाएगा धनिया पाउडर। नमक इसमें जाएगा स्वाद अनुसार, जितना भी आप नमक यूज़ करते हैं आप अपने उसके हिसाब से नमक डाल दीजिए। साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो रफली चॉप किए हुए टमाटर।
बस इसको एक से दो मिनट तक चलाना है ताकि मसालों के साथ टमाटर भी भून जाए और मसाले भी भून जाए। जैसे ही सब भून जाएंगे हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी। यहाँ पर पानी जो है हमने नॉर्मल पानी लिया, कोई जैसे ही पानी को बॉयल आएगा हम इसकी एक विसल लगा देंगे। यहाँ पर ये जो मसाला बनेगा ना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बनता है। आप इस तरह से भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। इस यहाँ पर कुकर की लिड को हम बंद कर देंगे और कम से कम चार से पाँच विसल इसको आने देंगे। यहाँ पर हमने पानी इसीलिए डाला था ताकि जो मसाला है ना जले नहीं, वरना अगर टमाटर के अंदर हमने पीस के डाले होते तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन इसमें जो कटे हुए टमाटर का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, इसीलिए हमने यहाँ पर टमाटर को काट कर डाला है। बस पाँच छः विसल के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और उसके बाद कुकर की लिड को हटाकर देखेंगे मसाला पूरी तरह से गल चुका है। अब इसी कड़छी की हेल्प से हम इस पूरे मसाले को इसी के साथ ही पीस लेंगे और साथ साथ ये मसाला पिसता भी जाएगा और भूनता भी जाएगा। इस, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे डंठल जो कि हमने पानी में भिगो कर रखे थे। पानी उसका नहीं डालना, खाली हम इसके डंठल को डालेंगे और इसको एक से दो मिनट तक गैस की फ्लेम तेज़ है उस पर भून लेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये बिल्कुल लटपटे से डंठल बने हैं, क्योंकि ये डंठल जो थे कच्चे अगर होते तो हम इसको बिना विसल के भी बना सकते थे। यहाँ पर जो डंठल मैंने यूज़ किए हैं आपने देखा होगा थोड़ा सा टाइट डंठल यूज़ किया था, तो इसीलिए मैंने इसमें डाला है आधी कटोरी पानी। और इसके बाद वापस से हम कुकर की लिड को बंद करेंगे और दो विसल आने देंगे। दो विसल के बाद कुकर की लिड को ठंडा करने देंगे, होने देंगे और उसके बाद कुकर की लिड को खोल कर देखेंगे जो डंठल है ना पूरी तरह से कुक हो चुकी हैं। अब जो ऊपर की लेयर है वो टाइट वाली जो है वो टाइट ही रहेगी, लेकिन अंदर जो डंठल के पल्प वाला पार्ट है वो पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह की जो ये सब्जी है ना खाने में मतलब किसी भी नॉनवेज से कम नहीं लगती, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी रेसिपी है और ये बिल्कुल लगेगा ही नहीं कि आपने इसको इन डंठल के साथ बनाया है। और नेक्स्ट टाइम जब आप इस डंठल को बनाएंगे ना तो आप मतलब स्पेशली डंठल मार्केट से ख़रीद कर लाएंगे। लास्ट में इसमें डाल दीजिए थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ा सा हरा धनिया। बस हमारी ये मज़ेदार सी डंठल की ग्रेवी वाली चटपटी सब्जी बनकर तैयार है। तो अब आप इसको चाहे किसी भी पराठा फुल्का के साथ सर्व कीजिए। और आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिए। यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इन्हें लाइक कीजिए, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं इसी तरह की टेस्टी और आसान।